हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Group के रिगार्डिंग काफ़ी बड़े बड़े अपडेट्स जो हैं आज के दिन में हमें देखने को मिल जाते हैं। हालांकि काफ़ी कंपनीज में जो Adani Group से बिलोंग करते हैं उनके अंदर आज भी पाँच परसेंट की गिरावट ही देखने को मिली है, भले ही adani power हो, अडानी ट्रांसमिशन या फिर अडानी ग्रीन हो। और ऐसे में कुछ पॉजिटिव न्यूज़ें और कुछ अच्छी खबरें जो हैं Adani Group के रिगार्डिंग आज के दिन में देखने को मिल जाती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो देखिए, पहले अपडेट की अगर मैं बात करूं तो पहला अपडेट आप लोगों के सामने है कि अडानी हिंडनबर्ग रो एससी यानी कि Supreme Court agrees to hear fresh PIL of Congress leader on February 17। आज का अपडेट है, यानी कि अब 17 फरवरी को जो है ये मामला कांग्रेस लीडर की तरफ से जो पीआईएल दाखिल की गई थी Adani Group के रिगार्डिंग, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगा दी है कि अब 17 तारीख को जो है एक फ्रेश पीआईएल यानी कि कांग्रेस लीडर की तरफ से जो की गई थी उसकी जो है हियरिंग होनी है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से जो है काफ़ी चीज़ें बदल सकती हैं। SEBI has attempted to allay fears by saying that the events concerning the Adani Group following the Hindenburg report were localized to a single group of companies. तो यहाँ पे लिखा गया है कि सीबी भी जो है इसकी जांच करेगा। सीबी जो है सुप्रीम कोर्ट हो सकता है कि आदेश दे सीबी को, और जिसकी वजह से यहाँ पे जो एक माहौल डर डर का माहौल जो चल रहा है मार्केट के अंदर, वो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की जो सुनवाई है सत्रह तारीख को, यानी कि सत्रह तारीख काफ़ी अहम दिन होने वाला है। अडानी हिंडनबर्ग रिपोर्ट के मुताबिक जो गिरावट Adani Group के स्टॉक्स में हमें देखने को मिल रही है उसकी वजह से काफ़ी बड़ा नुकसान जो है हो चुका है। तो देखिए, the Supreme Court on Wednesday listed on February 17 a petition filed by Congress party leader Doctor Jaya Thakur seeking investigation against the Adani Group on the basis of a report submitted by US based short seller firm Hindenburg Research accusing it of market manipulation and financial fraud. तो ये सारी चीज़ें जो है हिंडनबर्ग रिपोर्ट में हमें देखने को मिली और उसके बावजूद जो है कांग्रेस लीडर की तरफ से एक पिटीशन फाइल की गई है जिसमें ये कहा गया है कि Adani Group के ऊपर जो है इन्वेस्टिगेशन आप लोगों को करनी चाहिए। Media report said the group of companies related to Adani lost about hundred billion dollar in market value following the report. जैसे ही रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट के मुताबिक ऑलमोस्ट हंड्रेड बिलियन डॉलर का नुकसान जो है एक वेल्थ में जो है मैं कह सकता हूं कि घाटा जरूर कह सकता हूं। The petition has also sought an investigation into the alleged investment of huge amounts of public money by the Life Insurance Corporation and the State Bank of India in the FPO of Adani Enterprises at a rate of 3200 per share when the prevailing rate in the secondary market was around 1800 per share. तो यानी कि इनका साफ साफ दावा ये किया जा रहा है कि जब मार्केट के अंदर जिस शेयर का प्राइस अट्ठारह सौ रुपये है वो भी क्यों एफपीओ के जरिए अडानी एंटरप्राइज ने बत्तीस सौ रुपये में बेचा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एलिगेशंस जो हैं वो लग रहे काफ़ी बड़े बड़े एलिगेशंस लग रहे हैं और इसमें जो है a bench led by chief justice chief justice of India D Y Chandrachud agreed to list the petition along with the two others already scheduled for hearing on the 17 January. तो पहले भी ये चीज़ हुई थी, लेकिन उसके बावजूद अब जो है 17 फरवरी के दिन जो है हमें ये मीटिंग होती हुई देखने को मिलेगी और जिसमें जो है काफ़ी अहम फैसला जो है आने वाले टाइम के लिए लिया जा सकता है। नेक्स्ट बड़े अपडेट की अगर मैं बात करूँ तो देखिए, despite blood bath in Adani group stocks in last week of January 2023, DSP mutual fund जो है एक, उसने यहाँ पे Adani Group के छः कंपनीज के अंदर गिरावट के टाइम पे भी यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है अपनी स्टेक्स को इंक्रीज किया। उसमें पहली कंपनी आती है ACC, second Ambuja cements, Adani ports, Adani transmission, Adani green and Adani total. और इन छह कंपनीज के अंदर जो है डीएसपी म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक इंक्रीज कर दिया है और काफ़ी बड़ी अपडेट है इसकी वजह से। देखिए कि एसीसी के पास पहले जो शेयर्स थे, ACC as on thirty first December DSP mutual fund was holding seventeen lakh one thousand nine hundred seventeen shares, ठीक है, पहले थे सत्रह लाख एक हज़ार नौ सौ सत्रह शेयर्स और अब जो है ऑलमोस्ट सत्रह लाख एक हज़ार से बढ़कर सत्रह लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ शेयर्स जो है यहाँ पे हमें एसीसी के अंदर डीएसपी म्यूचुअल फंड्स के खरीदे जाने की संभावनाएं बढ़ती हुई जा रही हैं और ऐसे में अपडेट जो देखने को मिल रहा है तो उसके अंदर स्टेक इंक्रीज किया है। अंबुजा सीमेंट की बात करूँ तो छियालीस लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ छः शेयर्स थे और उसके बावजूद जो है अब इनके पास ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूँ तो डाटा अगर सामने है तो यहाँ पे इंक्रीज किया है अपना स्टेक ऑलमोस्ट जो है zero point four percent stake, that is thirty four lakh था ten thousand seven hundred five. तो पहले चौंतीस लाख दस हज़ार सात सौ पाँच था और अभी जो है छियालीस लाख के आसपास तक का जो है अंबुजा सीमेंट्स के अंदर टोटल शेयर होल्डिंग शेयर्स की देखने को मिल जाती है अंबुजा सीमेंट्स के अंदर भी। तो ऐसे सभी कंपनीज के अंदर जो है Adani Group की डीएसपी म्यूचुअल फंड ने स्टेक इंक्रीज किया है। हालांकि जब दिसंबर क्वार्टर की बात है ये, यानी कि जब अडानी हिंडनबर्ग रिपोर्ट का ये मामला तो आया है जनवरी 2023 के लास्ट वीक में और ये सारी की सारी बाइंग हुई है दिसंबर क्वार्टर के अंदर, यानी कि क्वार्टर थ्री के अंदर ये सारी की सारी बाइंग हमें Adani Group के स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। आज के दिन की अगर मैं बात करूँ तो देखिए अडानी एंटरप्राइजेज 1.7 परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ। अडानी ग्रीन में 5 परसेंट का लोअर सर्किट, अडानी पोर्ट्स जो है ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ। Adani Power पाँच परसेंट की गिरावट, अडानी ट्रांसमिशन पाँच परसेंट की गिरावट। बात करूँ मैं अगर अडानी टोटल गैस की तो अडानी टोटल गैस भी पाँच परसेंट की गिरावट के साथ, Adani power, Adani transmission, Adani total gas सब में पाँच परसेंट की गिरावट और Adani Wilmar में एक परसेंट के आसपास का उछाल देखने को मिला। तो Adani Group में काफ़ी बड़ी गिरावट हो चुकी है। अडानी ग्रीन, अडानी ट्रांसमिशन और Adani Power, ये तीन ऐसे स्टॉक्स हैं जो काफ़ी नीचे तक आ चुके हैं और इनके अंदर एक फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटी भी आप लोगों के लिए निकल कर आ रही है। आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा।